नमस्कार सर, मेरा नाम Amit Kumar, certified nutrition therapist from Lincoln University. आज जिस टॉपिक पे मैं बात करूंगा वो है ulcer. ulcer एक ऐसा बीमारी बन चुका है कि हर घर में एक ना एक आ, लोग ulcer से जूझ रहे हैं, क्योंकि आजकल भागदौड़ ज़िंदगी में लोग अक्सर खान पान के ऊपर इतना ज़्यादा ध्यान नहीं देता है। जो मर्जी खा लेता है, जो पास में मिले, जो आसानी से मिले वो खा लेते हैं और ulcer से पीड़ित हो जाता है धीरे धीरे। ulcer का मतलब है घाव, पेट में छाला पड़ जाना या मुंह में या जीभ में घाव हो जाता है तो ulcer कहलाता है। अगर पेट में हुआ तो स्टमक ulcer और मुंह में होता है तो माउथ ulcer कहा जाता है। ये ulcer धीरे धीरे ऐसा कंडीशन आ जाता है कि जैसे ही थोड़ा बहुत पानी अगर मुंह में हो गया तो थोड़ा बहुत पानी पीने से भी जलन महसूस होता है। तो पेट में अगर थोड़ा सा तीखा खाना खा लिया तो जलन होता है, अगर पेट में ulcer हुआ तो। तो ये ulcer बहुत ही आसानी से ठीक किया जा सकता है घर में बैठ के ही। पहली बात यह है कि आपको खान पान में थोड़ा सा आपको ध्यान देना पड़ेगा। आज जो मैं अभी बताऊंगा वो अगर करते हैं तो कितना भी पुराना ulcer हो, पेट में हो, मुंह में हो, जाएगा ही जाएगा। तो आपको जो मैं अभी बोलने जा रहा हूँ वो ध्यान से सुनिए और अप्लाई करिए। अगर कोई कोई ulcer पीड़ित है तो ये फॉलो कर सकते हैं आप, आसानी से घर में बैठ के ही आप अपने आप को ठीक कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आपको जो करना है वो है एलोवेरा जेल और हनी, मतलब शहद। एलोवेरा जेल आपको दो चम्मच लेना है और शहद दो चम्मच, दोनों को मिला के आपको चाट चाट के खाना है। तो ये कर सकते हैं। अगर शुगर पेशेंट है कोई तो शहद को छोड़ सकते हैं, बाकी एलोवेरा जेल लेके आप चूस चूस के खा सकते हैं। अगर मुंह में किसी को ulcer है तो एलोवेरा जेल के साथ थोड़ा सा हल्दी पाउडर मिला के कम से कम पाँच मिनट तक चूसे और धीरे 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 निकल जाए। ये दो दिन में दो बार कम से कम करना है। तो लगभग सात दिन के अंदर ही आपका ulcer, माउथ ulcer ठीक हो जाएगा। और क्या करना है पेट में, पेट में ulcer के लिए क्या करना है, पालक का पत्ते का जूस बनाना है। कम से कम ढाई सौ एम एल पालक का पत्ते का जूस बना के आपको पीना है सुबह खाली पेट। मतलब ये एलोवेरा जेल और शहद लेने के बाद ठीक फोर्टी फाइव मिनट्स बाद आपको पालक के पत्ते का जूस आपको लेना है। फिर फोर्टी फाइव मिनट्स बाद एक चटनी बनाना है, वो है नीम पत्ता आठ पीस लेना है, तुलसी का पत्ता बीस पीस लेना है, पीपल का पत्ता आठ पीस लेना है और मुनक्का आठ पीस लेना है। इसको अच्छे से पीस के चटनी बना के आपको आ, लेना है, चाट चाट के खा जाना है। मुनक्का को रात में भिगो के रखना होगा। आठ पीस मुनक्का को पानी में भिगो के रखिए, फिर इसके साथ मिला के चटनी बनाइए। सेकेंड स्टेप पे आता है DIP डाइट। अगर आपको DIP डाइट के बारे में पता नहीं है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा लिंक दिया हुआ है, एक बार जाके चेक करके DIP डाइट आप क्या है आप देख सकते हैं। उसके बाद आपको लेना है कोकोनट वाटर। कोकोनट वाटर दिन में कभी भी आप पी सकते हैं, खाली पेट रहेंगे और खाली पेट पियेंगे तो सबसे बढ़िया रहेगा। और सिप सिप करके पीना है, कम से कम एक गिलास पानी पीने में कम से कम दस मिनट समय लगेगा। दिन में दो बार आपको लेना है कोकोनट वाटर। ये लगभग अगर ये फॉलो करते हैं पंद्रह दिन तक तो आपका पेट का ulcer धीरे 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 ख़त्म हो जाएगा। ये वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक एंड शेयर करिए और कुछ प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में जाके आप प्रश्न पूछ सकते हैं। धन्यवाद।